Hello friends, welcome back to our YouTube channel Cloud Jet. तो आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे कि अपने AWS कंसोल के ऊपर हम अपने बिलिंग कैसे चेक कर सकते हैं, बिलिंग्स को ओवरव्यू कैसे देख सकते हैं, आपको जो बिलिंग आती है आपकी उसमें आप कौन सी सर्विस के अगेंस्ट कितना चार्ज हुआ है वो सब कैसे चेक कर सकते हैं, वो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो उसके लिए चलते हैं हम अपने ब्राउज़र पे पहले लॉगिन चलते हैं। मैं यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन करता हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे बुकमार्क कर रखा है AWS कंसोल को, तो मैं ओपन कर लेता हूँ इसको। ओपन करने के बाद ये आपको दिख रही है होम स्क्रीन आपकी AWS कंसोल की, ठीक है। तो बिलिंग चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा, आप या तो यहाँ पे डायरेक्ट सर्च कर लीजिए बिलिंग के नाम से, तो आपको यहाँ पे शो कर देगा ये बिलिंग, इसको ओपन कर सकते हो। या फिर आप यहाँ पे जाएंगे सर्विसेज के अंदर और यहाँ पे आप ऑल सर्विसेज में जाके इसको सर्च कर सकते हो। यहाँ से भी व्यू ऑल सर्विसेज में भी कंट्रोल एफ करके भी आप सर्च कर सकते हो बिलिंग, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको ये बिलिंग शो कर देगा, AWS billing कंडक्टर, ठीक है। दूसरा मेन चीज़ होता है आपका, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं से सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे आप राइट साइड में कॉर्नर पे देख रहे हो जहाँ पे आपकी प्रोफाइल, आपके अकाउंट आईडी, लॉगिन आईडी आपको शो करता है, वहाँ पे आपको एक ऑप्शन देता है एरो की, जहाँ से आप ड्रॉप डाउन कर सकते हो। वहाँ पे आप क्लिक करेंगे और वहाँ पे आपको ऑप्शन देगा बिलिंग डैशबोर्ड, ठीक है। तो यहाँ पे आपको राइट साइड में जो कॉर्नर पे शो कर रहा है बिलिंग डैशबोर्ड, इस पे आप क्लिक करेंगे तो बिलिंग डैशबोर्ड ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से आपको बिलिंग डैशबोर्ड की होम स्क्रीन शो करेगी, ठीक है। लेफ्ट साइड में आपको शो कर रहा है बिलिंग डिटेल्स, बिलिंग से रिलेटेड जितने भी ऑप्शंस होते हैं सब यहाँ पे शो कर रहा है। इसके बारे में हम आने वाले videos में पढ़ेंगे डिटेल्स में, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन आपका AWS billing dashboard, जो आपका डैशबोर्ड बना हुआ है यहाँ पे देखिए पेज रिफ्रेश टाइम कब हुआ था रिफ्रेश आपका, अक्टूबर सेवन, मतलब ये अभी का है जो अभी हमने यहाँ पे इसको ओपन किया है, ठीक है। उसके बाद AWS समरी दिखा रहा है यहाँ पे आपको करंट मंथ टोटल फोरकास्ट, मतलब यहाँ पे टोटल मंथ का बिलिंग कितना आना चाहिए था, टोटल फोरकास्ट वगैरह आपने लगा रखी है, टोटल बिलिंग कितना है यहाँ पे, तो वो सारी चीज़ें शो कर सकता है। Total number of active AWS regions, कितने रीजन्स पे अभी आप एक्टिव हो, टोटल यहाँ पे शो करता है। नीचे हाईएस्ट कॉस्ट आपको दिखाता है, तो ये अभी आप यहाँ पे हाईएस्ट कॉस्ट में देखोगे, व्यू योर बिल पे करोगे तो बिल्स के अंदर आपको यहाँ पे शो कर देगा आपका अभी तक का जो अगर आपका अभी बिल होगा तो, ठीक है। बट मैं अभी रिसेंटली मैंने इस पर अभी कोई सर्विस ऐसी यूज़ नहीं की है जिस पे मतलब चार्ज लगे, तो इसलिए ये आपको यहाँ पे शो कर रहा है जीरो वाला। और मोस्टली मैं AWS के ऊपर फ्री टीयर वाली रिसोर्सेज ही क्रिएट कर रहा हूँ अभी तक, तो जब भी मैं करता हूँ मतलब कुछ है, अगर मैं मान लो मैं आपको दिखाता हूँ, मैं पुरानी अपनी इनवॉइस दिखाता हूँ, यहाँ पे मान लो मैं ये और जोन की दिखाता हूँ, तो वहाँ पे आपको कुछ बिल मिलेगा जहाँ पे मैंने रिसोर्सेज यूज़ किए, जैसे यहाँ पे उन्नीस रुपये का बिल आया था, ये मैंने यहाँ पे यूज़ की थी सर्विसेज। तो आ, कौन सी सर्विस का कितना यूज बिल आया था आपको यहाँ पे आप शायद कर सकते हो। डाटा ट्रांसफ़र में एशिया और यूएस में इतना आया है, इलास्टिक कंप्यूट क्लाउड में आपका बिल इतना आया है, किस चीज़ का आया है यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हो। यूएस इस रीजन में आपका domain demand Linux T two micro instance कितने टाइम के लिए ये अप रही थी। क्यों ये टी टू माइक्रो वैसे तो फ्री होती है, बट इसके साथ मैंने जो सर्विसेज जो रिसोर्सेज यूज़ की हैं उसके साथ मतलब जैसे पब्लिक आई पी हम यूज़ करते हैं तो उन चीज़ों में आपको बिलिंग लगता है, वो आपको बिल देना होता है, ठीक है। तो जैसे हम स्टोरेज होता है, जैसे स्टोरेज को हम मतलब जैसे बाय डिफ़ॉल्ट आपको लिनक्स के अंदर एट जी बी, विंडोज़ के अंदर आपको थर्टी जी बी स्पेस होता है टी टू माइक्रो में, अगर आप उससे ज़्यादा स्टोरेज लेते हो तो भी आपको वो बिलिंग करता है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। तो मैं एक बार इसके होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ वापस। यहाँ पे आपको इलास्टिक फाइल सिस्टम जीरो परसेंट आपको यहाँ पे भी दिखा रहा है। व्यू व्यू your billing में जाकर हम बिलिंग चेक कर सकते हैं, और मैं अभी आपको बताऊंगा। नीचे आपको दिखाया जा रहा है cost trend by top five services, मतलब आपकी जो टॉप फाइव सर्विसेज हैं वो कौन सी हैं जो यूज़ हो रही हैं और उनका बिलिंग क्या है। तो यहाँ पे बिलिंग मेरा जीरो ही है क्योंकि मोस्टली सर्विसेज मैं फ्री वाली यूज़ करता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो मेरा यहाँ पे बिल काफ़ी मतलब पिछले दो महीने से तो आया ही नहीं है इस पर, ठीक है। कॉस्ट बाय सर्विसेज यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि कॉस्ट बाय सर्विसेज कितना बिल है। अगर डिटेल्स में जाके चेक करना है तो व्यू योर बिल पे क्लिक कर दीजिए, आपको बिल्स डिटेल्स में शो कर देगा। अकाउंट कॉस्ट है यहाँ पे आपकी ये पूरी डिटेल्स दिखाएगा आपको, यहाँ पे व्यू बिल में जाके आप पूरी डिटेल चेक कर सकते हो, ठीक है। A W S anomaly detections, cost management, A W S organization, ये डिटेल्स में पढ़ने के लिए आप ए डब्ल्यू एस के डॉक्यूमेंट्स में जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो अभी अगर आपको मान लो मुझे आ, कोई बिल चेक करना है, तो जैसे आपको चेक करना है किसी पर्टिकुलर मंथ का, ठीक है, हिस्ट प्रीवियस बिल चेक करना है, तो आप यहाँ पे भी व्यू बिल पे जाके चेक कर सकते हो या फिर ऑर्डर एंड इनवॉइस में जाके भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। बट ऑर्डर और इनवॉइस में आपको डिफरेंट चीज़ दिखेगी, यहाँ पे व्यू बिल में आने के बाद आपको थोड़ी सी डिफरेंट चीज़ दिखेगी, तो मैं दोनों में डिफरेंस आपको बताता हूँ, ठीक है। तो जैसे हमने वहाँ पे व्यू बिल पे क्लिक किया था तो यहाँ पे देखिए introduction to the new billing AWS bill page experience ये आपको शो कर रहा है। अगर आपको पुराने वाले पे जाना है तो आप यहाँ से try the new bill page experience, तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, आपको ये नया वाला बिलिंग डैशबोर्ड शो करेगा आपको यहाँ पे, ठीक है। और अगर आपको पुराना ही यूज़ करना है तो आप यहाँ से वापस पुराने वाले पे जा सकते हो, ठीक है। ये अभी अपडेट हुआ नहीं है, अपडेट हो जाएगा ये कुछ टाइम के बाद ऑटोमेटिक आपका, क्योंकि ए डब्ल्यू एस है जो मतलब नई सर्विसेज जो नए अपडेट लेके आ रहा है वो पहले आपको अप्लाई नहीं करता, वो आपको ऑप्शन देता है कि आपको कौन सा यूज़ करना है, बट वो थोड़े टाइम के बाद आपको फिर वो क्या करता है, पुराने वाले कंसोल्स को वो चेंज ही कर देते हैं न्यू वाले कंसोल्स में।
ठीक है, तो अभी जैसे ये आपको अक्टूबर मंथ का बिल दिख रहा है, डेट अक्टूबर 2022, यहाँ पे ये इनवॉइस के आपकी अमाउंट दिखा रहा है जीरो जीरो जीरो। एक्सपेंड करनी है आपको, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। इलास्टिक फाइल सिस्टम मैंने एक बार क्रिएट किया था यूएस ओ एस, तो हाई रीजन्स के अंदर मैंने क्या किया था, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें शो कर देगा वो। अगर आपको इसको इनवॉइस को डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, अगर प्रिंट करना है तो आप डायरेक्ट प्रिंट भी कर सकते हो यहाँ से। अगर आपको किसी पुराने मंथ का बिल चेक करना है तो आप यहाँ पे जाएंगे डेट्स के ऊपर, यहाँ पे एरो क्लिक पे क्लिक करेंगे और जब से मेरा अकाउंट यहाँ पे बना रखा है मैंने तब से अब तक का जो भी आपको बिल चेक करना है आप चेक कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे अक्टूबर मंथ का चेक करता हूँ 2020 का, तो यहाँ पे जीरो है। आपकी कौन कौन सी सर्विस आपने यहाँ पे यूज़ की है वो आप यहाँ पे दिखा देगा, क्योंकि मैंने उस टाइम पे ये अकाउंट क्रिएट किया ही था और ये यहाँ पे मुझे फ्री मिला, मतलब कुछ आपको जो क्रेडिट मिलता है वो फ्री मिला था और टी टू माइक्रो सर्विसेज वगैरह मैंने यहाँ पे यूज़ की थी, तो इसलिए आपको यहाँ पे सारी चीज़ें वो दिखा देगा। अगर लेटेस्ट में चेक करते हो, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने अभी आपको मई मंथ का दिखाया था, तो यहाँ पे देखिए अप्रैल मंथ में भी मुझे जीरो बिलिंग आई थी, क्योंकि मैंने ज़्यादा रिसोर्सेज यूज़ नहीं की थी, जो की थी मैंने वो भी आपकी फ्री वाली यूज़ की थी, तो जिससे यहाँ पे आपको शो कर रहे हैं जीरो पॉइंट जीरो वन डॉलर, तो ये वाली वो रिसोर्सेज आपकी फ्री वाली थी। उसके बाद मैंने अगर जो यूज़ किया है, मैंने यहाँ पे जैसे अगस्त 2022 का दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे देखिए बिलिंग जीरो ही अभी भी यहाँ पे भी, क्योंकि मोस्टली सर्विसेज मैं वही यूज़ कर रहा हूँ जो फ्री वाली है और उसका बिल आपको चार्ज नहीं करता। यहाँ पे अप्रैल की चेक करते हो, मई की चेक करनी है आपको तो आप मई की चेक कर सकते हो। तो जो आपकी बिलिंग होती है, जैसे यहाँ पे मैंने आपको लास्ट मंथ में दिखाया भी था कि उन्नीस रुपये बिल आया था, इतना है। कौन सी कौन सी आपकी मतलब टैक्स इनवॉइस आप यहाँ पे चेक करना है, डाउनलोड करनी है तो आप टैक्स इनवॉइस यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। पेमेंट समरी आपको चेक करनी है, सारी चीज़ें आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। कौन कौन सी रिसोर्सेज की आपके यहाँ पे बिल आया था, कितना कितना बिल आया था, कौन सी रिसोर्स को यूज़ करने पे, वो सारे डिटेल्स आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो पूरी डिटेल्स में आपको यहाँ पे मिल जाता है। ठीक, किसी भी महीने के आप चेक कर सकते हो जब तक, जब से आपने अकाउंट क्रिएट किया है आपका। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड करते हो। दूसरा आता है order and invoice. Order and invoice में क्या डिफरेंस है, देखिए इनवॉइस तो हम यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, बट ऑर्डर और इनवॉइस में जाने के बाद ये अलग से क्यों दे रखा है। तो जैसे हम ऑर्डर और इनवॉइस पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देगा वो। फर्स्ट होगा आपका पेमेंट ड्यू। पेमेंट ड्यू अगर मान लो कोई जान मैं मेरा कोई बिल है जो अभी ड्यू है तो वो आपको यहाँ पे शो कर देगा पेमेंट ड्यू का। यहाँ पे जो भी पेंडिंग आपकी पेमेंट्स वो आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो उसको, बट अभी मेरी कोई पेमेंट पेंडिंग नहीं है तो इसलिए आपको क्या कह रहा है, there are no payment required for this account, क्योंकि अभी कोई पेमेंट पेंडिंग नहीं है मेरी। ठीक है, ऑर्डर एंड इनवॉइस हिस्ट्री, तो यहाँ पे कह रहे हैं कि ऑर्डर और इनवॉइस हिस्ट्री आप चेक कर लीजिए। यहाँ पे देखिए आपको ऑर्डर एंड इनवॉइस हिस्ट्री में आपको बिल वही शो करेगा जिसकी आपने अमाउंट पे की है। जो बिल आपको जीरो बैलेंस पे जो वाले जनरेट हुए वो बिल आपको यहाँ पे शो नहीं करेगा। तो देखिए जैसे आप यहाँ पे जुलाई से चेक कर रहे हैं, जुलाई 2022 से और अगस्त 8 तक, मतलब अक्टूबर 8 तक, अभी तक का हम चेक कर रहे हैं।
अगर मैं इसको अक्टूबर एट का अभी चेक कर रहे हैं तो इसको मैं फ़िल्टर करके सर्च करता हूँ तो ये अभी क्या कह रहा है कि आपका कोई बिल नहीं है। अगर मैं इसको चेंज करता हूँ, जुलाई की बजाय मैं मतलब पुराना ले जाता हूँ, मई, अप्रैल ले लेते हैं, अप्रैल फ़र्स्ट, और इस अप्रैल फ़र्स्ट से लेके मैंने अभी तक अगर किसी भी अमाउंट के बिल मैंने पे किया है अपने कार्ड से, जहाँ से भी मैंने पे किया है, तो वो आपको ये बिल यहाँ पे शो कर देगा। जैसे मैं फिल्टर पे क्लिक करूँगा तो आपको एक ही बिल शो करेगा जो मैंने उन्नीस रुपये का पे किया था, आपको मैंने जो दिखाया भी था। ठीक है, ये इनवॉइस आईडी है आपकी। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो और यही डिफरेंस आता है कि आपका ऑर्डर और बिल्स में, मतलब व्यू बिल में जाके हम बिल चेक कर सकते हैं और यहाँ पे ऑर्डर एंड इनवॉइसेस के अंदर क्या डिफरेंस आता है। ठीक, तो आने वाले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चीज़ें बताऊंगा जो हमारी क्रेडिट, परचेज ऑर्डर्स, कॉस्ट और यूसेज होंगी, और हम इस पर बजट अलार्म कैसे सेट कर सकते हैं, बजट रिपोर्ट कैसे चेक कर सकते हैं, सेविंग प्लान वगैरह हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो बिलिंग का भी हमारा कंसेप्ट शुरू हुआ है, तो आप videos देखते रहिए और अपना फीडबैक शेयर करते रहिए। और बिलिंग से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, Whatsapp कर सकते हो और आप मुझे ईमेल भी कर सकते हो। और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले सारे videos के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। So thank you guys, keep watching and keep supporting. Bye bye.